नमस्कार जैसी ग्रश्णमर नाम है जोशी आशिश और आप देखना शुरू कर चुके है ज्यतिश की दुनिया का आपका आपना यूट्यूब चैनल धरुद्र आस्ट्रोलोजी आजम बात करने वाले हैं मैं 2023 के सभी शुब महुर्तों के बारे में मै के महिने में वैशाख और जेष्ट का महिना आता है इस महिने में विवाह सगाई ग्रिह प्रवेश ग्रिह आरंब करनवेद इतियादी समस्कारों के कितने महुर्त हमें प्राप्त हो रहे हैं किस दिन हमें महुर्त करना चाहिए सारी जानकर रिशाष्टर प्रमाणों के पर दिये जाएंगे तो अन्त तक इस वीडियो को अवश्य देखें अगर आप पहली बार हमारे चैनल की मुलाकात ले रहें तो सब्सक्राइब करना न भूलें ज्यादा से ज्यादा लोगों तक यह वीडियो को शेर करें चलिए वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले मई 2023 के विवाह के महुर्तों की बात करें उससे पहले आपको बता दे कि इस विवाह के महुर्तों में जेष्ट के महीने के महुर्त भी आएंगे तो एक बात का आपको ध्यान रखना है, इस महीने में बड़े लड़के या फिर बड़ी लड़की की साधी है, वह जेश्ट के महीने में करना उचित नहीं होता है, छोटा लड़का या फिर बीच वाला लड़का है, उसकी साधी या लड़की की साधी कर सकते हैं, बड़ा ल ती उत्तरा फाल्कुनी नक्षत्र, तीन मैं 2023 बुद्वार, वैशाख शुकल त्रयोद शीती थी हस्त नक्षत्र, 4 मैं 2030 गुरुवार वैशाख शुक्ल चतूर दशीती थी चित्रा नक्षत्र 5 मैं 2030 शुक्रवार वैशाख शुक्ल पूर्णी माती थी स्वाती नक्षत्र 6 मैं 2030 शनिवार जेश्ट कृष्ण क्रतिबदाती थी विशाखा नक्षत्र 7 मैं 2023 रविवार जेश्ट कृष्ण द्वितियाति थी अनुराधा नक्षत्र 8 मैं 2023 सोमवार जेश्ट कृष्ण त्रुतियाति थी जेश्टा नक्षत्र 9 मैं 2023 मंगलवार जेश्ट कृष्ण चतूर्थी थी मूल नक्षत्र 10 मैं 2013 बुदवार जेष्ट क्रुष्ण पंचमीतिती पूर्वा शाडानक्षत्र 11 मैं 2013 गुरुवार जेष्ट शुक्रुष्ण सस्थीतिती उत्तरा शाडानक्षत्र 12 मैं 2013 शुक्रवार जेष्ट क्रुष्ण सप्तमीतिती श्रवननक्षत्र 15 मैं 2013 सोमवार जेष्ट कृष्ण एकादशी ती पूरुवा बादरपदा नक्षत्र 16 मैं 2013 मंगलवार जेष्ट कृष्ण अध्वादशी ती उत्तरा बादरपदा नक्षत्र 21 मैं 2013 रविवार जेष्ट कृष्ण द्वितिया ती रोहिनी नक्षत्र 22 मैं 2003 सोमवार जेष्ट शुक्ल तृतियाति थी म्रगशिर्ष नक्षत्र 26 मैं 2003 शुक्रवार जेष्ट शुक्ल सब्तमीति थी आश्लेशा नक्षत्र 27 मैं 2003 शनिवार जेष्ट शुक्ल सब्तमीति थी मघा नक्षत्र 28 मैं 2023 रविवार जेश्ट शुकल अश्टमीत थी पूरवा भलगुनी नक्षत्र 29 मैं 2023 सोमुवार जेश्ट शुकल नवमीत थी उत्तरा भलगुनी नक्षत्र और 30 मैं 2023 मंगलवार जेश्ट शुकल दशमीत थी घस्तनक्षत्र यहां पर आपने देखा होगा कि बहुत से दिनांग के विवाह मुहुर्त में दी हुई है तो यहां पर एक आवशिक सूचना आपको प्रदान करें कि यहां पर भारत के गणमान्य पंचांगों से संकलित करके मुहुर्त बताये गए है जैसे कि गुजराच से संदेश जन्म भूमी इत्यादी पंचांग, लखनव का रामप्रसाद पत्रा, काशी का रिशिकेश पंचांग, गनेश आपा पंचांग, हनुमत पंचांग, अन्नपूरणा पंचांग, नीमच कारिया लईका पंचांग, इत्यादी, दिरने सागर पं अंसा मुहुर्त सटीक बैठता है वह जानना चाहते हैं तो नीचे दिये गए वोट्सेप पर आप मारा संपर्क कर सकते हैं सगाई वरवरण, कन्यावरण या फिर फलदान के मुहुर्तों की बात करें तो 1-Mai-2023 सोमवार वैशाह शुकल एकाद शीति थी पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र 10-Mai-2023 बुदवार जेश्ट कृष्ण पंचमीत थी पूर्वा शाड़ानक्षत्र 11-Mai-2023 गुरवार जेश्ट कृष्ण पैशस्थेति थी उत्तरा शाड़ानक्षत्र 15 मैं 2013 सोमवार जेष्ट कृष्ण एक आदशीती थी पूरु आफाल बादरपदा नक्षत्र 21 मैं 2013 रविवार जेष्ट शुकल द्वितियाती थी रोहिनी नक्षत्र 29 मैं 2013 सोमवार जेष्ट शुकल नवमिती थी उत्त्रा फालगुनी नक्षत्र 30 मैं 2023 मंगलवार जेश्ट शुक्ल दश्मीती थी हस्तनक्षत्र और 31 मैं 2023 बुदवार जेश्ट शुक्ल एकादशीती थी हस्तनक्षत्र अब वधू प्रवेश के मुहुर्तों की बात करें तो 3 मैं 2023 बुदवार वैश्ट शुक्ल दश्मीती थी हस्तनक्षत्र 11 मैं 2023 बुदवार जेश्ट शुक्ल दश्मीती थी हस्तनक्षत्र अब द्विरागमन जिसे गौना भी कहा जाता है बच्चे के जन्म होने के पस्चात कन्या को घर लाना हो उसकी विशई के मुहुर्तों की बात करें तो 3 मैं 2023 बुदवार वैश्ट शुक्ल दश्मीती थी हस्तनक्षत्र 11 मैं 2023 गुरुवार जेश्ट कृष्ण शुष्टी थी उत्तरा शाडा नक्षत्र 4 मैं 2023 गुरुवार वैश्ट शुक्ल चतूर दश्मीती थी हस्तनक्षत्र अब मुंडन सौस्कार के मुहुर्तों की बात करें तो 3 मैं 2023 बुदवार वैश्ट शुक्ल दश्मीती थी हस्तनक्षत्र 8 मैं 2023 गुरुवार जेश्ट कृष्ण चृती थी जेश्टा नक्षत्र 12 मैं 2013 शुक्रवार जेश्ट कृष्ण सप्तमीति थी श्रवन नक्षत्र 12 मैं 2013 बुदवार जेश्ट कृष्ण त्रयोद शीति थी रेवती नक्षत्र 25 मैं 2013 सुमवार जेश्ट शुकल त्रुती आति थी अम्रगुशीर्श नक्षत्र 24 मैं 2023 बुदवार जेश्ट शुकल बंचमीजी थी पुनर्वसु नक्षत्र और 31 मैं 2023 बुदवार जेश्ट शुकल कादशी थी अस्तनक्षत्र अब यग्यों पवीत संस्कार के मुहुर्तों की बात करें जिसे जन्नेव भी कहा जाता है 2 मैं 2023 मंगलवार वैशाख शुकल द्वादशी थी उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र 7 मैं 2023 रविवार जेश्ट कृष्ण द्वितियाद थी अनुराधा नक्षत्र 10 मैं 2023 बुदवार जेश्ट कृष्ण पंचमीजी थी पूर्वा शाडा नक्षत्र 11 मैं 2013 गुरुवार जेष्ट कृष्ण 65 ती उत्राशाडा नक्षत्र 21 मैं 2013 रविवार जेष्ट शुक्ल द्विती आती ती रोहिनी नक्षत्र 22 मैं 2013 गुरुवार जेष्ट शुक्ल तृती आती ती मृदुशीर्श नक्षत्र 24 मैं 2023 बुदवार जेश्ट शुकल पिंच मीदिती पुनर्वसू नक्षत्र 28 मैं 2023 रविवार जेश्ट शुकल अश्ट मीदिती पूर्वा फालगुनी नक्षत्र 29 मैं 2023 सुमवार जेश्ट शुकल नव मीदिती उत्रा फालगुनी नक्षत्र और 30 मैं 2023 मंगलवार जेश्ट शुक्ल दश्मीत थी हस्तनक्षत्र नीव लगाने के मुहुर्त ग्री आरंभ के मुहुर्तों की बात करें मैं के महिने में 3 मैं 2023 बुदवार वैशाख शुक्ल त्रयोद शीत थी हस्तनक्षत्र 6 मैं 2023 उषनिवार जेश्ट क्रुष्ण प्रतिपदा थी विशाखा नक्षत्र 10 मैं 2023 बुदवार जेश्ट क्रुष्ण पिंचमीत थी पुर्वा शाडा नक्षत्र 11 मैं 2023 बुदवार जेश्ट क्रुष्ण शुष्ठी थी थी उक्तरा शाडा नक्षत्र 12 मैं 2013 शुक्रवार जेष्ट कृष्ण सप्तमीति थी श्रमन नक्षत्र 15 मैं 2013 सोम वार जेष्ट कृष्ण एकादश्यति थी पूरुवा बादरपदा नक्षत्र 22 मैं 2013 सोम वार जेष्ट शुकल तुरुदियाति थी यत्मुर्ग शीर्ष नक्षत्र 29 मईं 2023 सोम वार जेश्ट शुकल नवमी थी उत्तरा फालगुनीन अक्षात्र और 31 मईं 2023 बुद्वार जेश्ट शुकल एक आदशी थी हस्तनाक्षात्र गृप प्रवेश के मुहूर्तों की बात करे यहाँ पर नीव लगाने के मुहूर्तों की बात करे हर वार का भी अलग अलग फल होता है अगर प्रतियक वार का अलग फल आप जानना चाहते हैं तो आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये गए वीडियो के उपर क्लिक करके आप जान सकते हैं साथ में दूसरा वीडियो है वह पूरे वर्ष के निव लगाने के महरतों की जानकारी देगा आपको गरे प्रवेश के महरतों की बात करें तो 3 मैं 2023 बुदवार वैशाख शुकल त्रयोदशीती थी हस्तनक्षत्र 10 मैं 2023 बुदवार जेश्ट क्रुष्ण पंचमीती थी पुर्वाशाडा नक्षत्र 11 मैं 2023 बुदवार जेश्ट क्रुष्ण शष्टेती थी उत्तराशाडा नक्षत्र 12 मैं 2023 शुक्रवार जेश्ट क्रुष्ण सप्तमीती थी श्रवन नक्षत्र 15 मैं 2013 सोमवार जेष्ट कृष्ण एकादशीति थी पुर्वा भादरपदा नक्षत्र 17 मैं 2013 बुदवार जेष्ट कृष्ण त्रयोदशीति थी रिवती नक्षत्र 22 मैं 2013 सोमवार जेष्ट शुकल तृतियाति थी मिर्गशिर्ष नक्षत्र 29 मैं 2023 सोमवार जेश्ट शुकल नव मेतिती उत्तरा फालगोनी नक्षत्र और 31 मैं 2023 बुदवार जेश्ट शुकल का दशेती थी हस्त नक्षत्र अब वाहन खरीदने के मोहरतों की बात करे कोई नया वाहन खरीदना चाहते हैं तो 5 मैं 2023 शुक्रवार वैश्ट शुकल पूर्णी माति थी स्वाती नक्षत्र 12 मैं 2023 शुक्रवार जेश्ट कृष्ण सप्तमी थी श्रवन नक्षत्र और 24 मैं 2023 गुरु बुदवार जेश्ट शुकल पंच मी थी पुनर्वसु नक्षत्र अब व्यापार करने के मुहूर्टों की बात करें 2023 रविवार जेश्ट शुकल वितिया थी रोहिणी नक्षत्र और 31 मई 2023 वुदवार जेश्ट शुकल एक आदशेती थी हस्त नक्षत्र यहां पर व्यापार शुरू करने के महुर्ट में एक हाट चक्र नाम से शुद्धी देखी जाती है उसका बहुत ही महत्व होता है अनु विशे में अगर आपको जानकारी चाहिए तो स्क्रीन के उपर दिख रहे वीडियो के उपर आप क्लिक कर सकते हैं तो यह थे मैई 2023 के सभी शुब महुर्ट आशा करते हैं यह जानकारी आपको पसंद आई होगी आवशिक सूचना प्रदान करे कि यहां पर सिर्फ पंचां महुर्टों की जानकारी चाहते हैं तो इस वीडियो के उपर क्लिक करें और आप स्वयम महुर्ट कैसे देख सकते हैं उस विशे की जानकारी चाहिए तो इस वीडियो के उपर क्लिक करें जल्द ही मिलता है ऐसी हिश्चास्त्रिये जानकारीों के साथ तब तक के लिए धन् झाल झाल